एक्ट तो री वेलकूम फानल कैंट हम लोग बात करेंगे प्रोफ़स्थ अशाइल यह जगटनिंग इंजिनेर्गेग्र्वाईल मैंगेणियस ठीक है जटनिकल इंजिनेरग इंजिनेरग्र इंगेणिक्स घंप के लिए का सब्जेक्ट से बहुत इंपोर्टेंट आप कोई भी एक्जाम के प्रप्रेशन करते हैं ठीक है आइधर वह आप गेट के लिए पर रहे हैं इसे सीजै एै या किपीश्य्य ost Vollब यह आप चेक्ट के लिए पर रहे हैं तो एगनेकल्स अघर उसके लिए प्छू के एंटरू सर इंट्रविव के लिए बहुत इंपोर्टेंटेंट इस किसी abroad में जाएगा अगर पीजडी के इंटर्व्यू में चाहिए, एंटेक के इंटर्व्यू में चाहिए तो इस पाट से आप से कुष्यन पुछाई जाएगा जब भी आफ स्वाइल मेकैनिक्स परिखेगा और याज इसे को हम लोग बोलते है जो टेक्निकल एंजिनिरिंग इस पाट से आप से होता है बट हम लोग जो भी बात करेंगे हम लोग फुली फिजिकल प्रोपर्टिस की बारे में बात करेंगे ठीक है तो ज्यादा टाइम ना लेते हुए हम अपने टॉपिक पर आते हैं कि हम लोग को पढ़ना क्या है क्यों यह इंपोर्टेंट है यह सब और यहां पर एक ची कोई भी टॉपिक अगे की की होवर करेंगे इसी यूजे होता है इंटाइर जियो टेकनिकल एंजिनियरिंग एसी को बोलते हैं स्वाइल मेकेनिक्स में आपको प्रोपर्टिस बहुत इंपोर्टेंट है इसी बीस के बेंस्ति में हम लोग पूरे इंटाइर फ़ॉंडेशन engineering, soil mechanics, advanced soil mechanics, technical engineering, और other कुछ ब्रांच जिससे transportation में आपका यूज होगा, इसके बाद आपका है, fluid mechanics में भी इसका applications है, irrigation में है, hydrology में है, तो इसका application आपको सब जगा मिलेगा, ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखिए, हम लोग जब भी ह advertisements कि बारे में बात करेंगे हम लोग पहले देखेंगे Face system कि quis wax system किया है तो जो फ़स टाय माद देख रहे हो वीडियों उनके लिएала तो Face system फ़रा पता मिच्टलेगा क्या है Face system यह मान कि धिविजन क्लास है उस portable किसा पर दीखिए जो पहले से पाख रके उनके लिए बहुत आसान हो जाएगा नोख स्वाइल मे pista के दौ तरह क कि फिल सीस्टंप पढ़ते हैं एक होता है थिंप सिस्टम ठीक है थिन फेस्टम दूसरा होता है अपको टू-फेस क्या होता है two-phase system क्या होता है three-phase system और two-phase system हम आगले slide में इसको detail से देखेंगे कि क्या difference है दोनों में और क्यों यह important है अभी याद रखेएगा three-phase system में यह वोता है वार्शली ठीक है आपका टू फेज में दो टाइप के होता है एक होता है और ड्राइ या इसको हम लोग गोलते हैं दूसरा होता है फुली सचुरेटेड ठीक है तीन तर्म याद रखिए गहां से अगर थी फेज सिस्टम होगा तो फार्शली सचुरेटेड होगा अगर टू फेज होती है एक तो होगा सॉलीट भाटिकल बनता है जब इस नहीं ञ नहीं या पार्टिकल मानने यह सॉईल है इसमें देखिएगा जौ खाली स्पेस है उसको हम लोग बोलते है एयर उसमें एयर रहेगा और इसमें थोड़ा वाटर फुट कर दीजेगा तो इसमें वाटर भी होगा अगर यह पार्शली सुट्रिटेड है तो उसमें तीनों चीज होगा सॉलिट्स भी होगी लिक्वीड भी होगा और पेअल भी होगा सिमलेली ड्राइश का केस देखिए गात इसमें से अगर फुरे लिक्वीड को हटा दिया जाए ठीक है जो वाटर होगा लिक्वीड मतला वाटर अगर वाटर को हम लोग रिमूब करते अगर मांगे जो बन ड्राइ क्या कुछ में धर से अगर वाटर को रिमूब कर दे तो इसमें क्या बचेगा आपके दो ही चीज बचेगा क्या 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 एर और अगर हम लोग फुली इसमें वाटर पूट कर दे तो वाटर जब भी जाएगा तो जो इसमें दो चीज होगा क्या क्या होगा एक वाटर और दूसरा आपका इसे केस को हम लोग बोलते हैं हमारा यही तीन फेस सिस्टम में हमारा दो है एक है थिरी फेस सिस्टम उसमें एक पढ़ना है उसमें आपका तीनों चीज होगा सॉलीड होगा लिकिड होगा एर होगा दूसरा टूफेस सिस्टम में देखिएगा तो इसमें दो है एक है ड्र कि ड्राइं दूसरा है फुलीरतेट राय में देखिएगा तो इसमें स्रिकेड़ होता है और सॉली Lori होता है जब आप फुली सरे देखेगे तो इसमें वाटर ला उलिट नहीं होगा सर्छी इसमें म्डि नहीं होगा और इसमे ए करनी होता तो यह इब इसको याद रह unicorn जब भी फेसट्म पड़ेंगे तो फेस सिस्टम होता है एक को विलोग बोलता है इक हो लोग बढ़ान है ध की फेस इस्टम में एक ही होता है हम लोग बोलते हैं स्टिति परकें वी हो सॉलिड और वाटर होता है एक दोर प्रोपरटीज है जैसे S है आपको आगे बताएंगे डिटेल से से degree of saturation क्या है degree of saturation यह degree of saturation क्या होता है आगे हम discussion करेंगे detail से व्यट आवे समय जिरे जब भी partially saturated होगा degree of saturation होगा 0 0 से 1 के बिच में बलना जभी पार्सली स्चुरेटीटेड होगा तो आपका जो सर्चेडरेशन क्या होगा विट्मीन होगा sıल और है अगर यही डॉय हो गया ड्राइ क्या होगा आपका डिबी अफ सच्छी देशन हो गा वाफ की इसमें खंत्राइब करेंगा आगे हम करेंगे तो अभी तक यह समझ गए क्या पड़ रहे है प्रोपव तर इसमें सवाइल तेरी फ्स्स इस्टम में और तीमी पसे बाद करेंगे राइन होता है इसमेंस की जब मोण टेगा ही जो कि असर दिशत को टॉटीजां कi बात करिये महता है थाल ठीकर इन दुथाप यह तो चीजाए फंट में दूसरा देखेगा इसमें एक इसका डीटेल से डागराम से समझा देते हैं देगें, phase diagram of the solid, soil तिसमें देखिये three-phase system, जो previous slide में आपको बता हैं, उसमें तीन चीजे होती है, क्या-क्या होता है, solid होती है, liquid होता है, solid होती है, water होता है, air होता है, two-phase system में दो होता है, dry और, आपका saturated dry में, solid और air, और इसमें water आप यहां पर देखें अगर मान लेड़ी तोटल वॉल्यूम इस वाइल की है ठीक है तोटल वालम क्या है वी यह i aiyah चुन मालते है वी वी मेंन्स के ठीकर वालम प। ओर statement । यहां तक क्या होजाका ?, 아फ OK B. अभी से याद रख़े गांगा का जो वल्यूम आ।, बहुलम आफ वाटर इसको हम लोग बोलते हैं presentationilaika, जॉसमीर बस्ताइब बस्ताइब अतीद देखिये कहीum पर स्वाइल पर्टिकल है मुंक्त भीक्त में देखिएग यह क्या हो जगा वेट वेट तोटल को यहां पर हम लोग दो चीज समझें एक है टोटल वोलूम में तीन पार्ट है बॉलूम ऑफ सॉलिट होगा यहां से यहां तक यह कहले लागा बॉलूम ऑफ वाटर और यह कहले लाएगा आपका वॉलूम ऑफ एयर ठीक है बॉलूम अफ वाइड एकल टो हाजाएगा बॉलूम ऑफ एयर प्लस लॉल्म ऑफ वॉल्म ऑफ यहां रख कहा आउताएगा वॉल्म ऑफ पांब आपयर यहिते जिरो होती है तो टोटल वेट क्या होगा डब्लो ये तो चीजह याद रखी गए टोटल वेट और टोटल वॉलूम इसमें क्लासिफाइब करेगा इसमें आ जाएगा वलूम आफ सॉलीड वीट वाइट वैर वॉल्म यॉटर वीट वाटर डोट वेट अब एक चीज और मालीजे यहां पर कोई स्वाइल है ठीक है इस स्वाइल को काटके यहां से लेके यहां जाड़े जब भी यहां से यहां लेके जाएगा तो दो ही दो चीछ चेंज होगा एदर एर चेंज होता है और वाटर चेंज होता है ठीक है इसका वॉल्म और वेट की बात कर रहे हैं कभ से हाथ सिक्लटंच भाइल को यहां से काट कि यहां पर थी तो यहां पर मानिच भाल्वनięcy अफ डोगा भी Gel यहां पर आने का volume of solid change नहीं होगा ठीक है यहां पर भी रहेगा अब क्या volume of solid but change क्या होगा volume of white अब यह बताए volume of white क्या उतार volume of air plus volume of water that means वाद जो भी change होगा हमारा either air में होगा नहीं तो water में होगा similarly अगर मालीच यहां पर weight है solid का this one total weight है w यहां पर आने के बाद weight रहेगा w but total weight change हो जाएगा तो यह चीज़े याद रखिएगा यहां समझ गए यहां पर next slide दिखते हैं यहां से start होता है properties इस slide से start करने से पहले एक चीज़ा पता रहना चाहिए अभी जो आपको बताए volume of white क्या होता है volume of air plus volume of water total volume क्या होगा volume of solid plus volume of white इसी को लेख सकते है volume of solid plus volume of air plus volume of water यहां पर लिख दीजिए V equal to total volume ठीक V equal to volume of air VW जाएगा volume of water Vs volume of solids ठीक और VB volume of whites तो इतना चीज़ याद रखेगा तोटल volume क्या हो जाएगा volume of solid air and water ठीक है और इसी को हम लोग बोलते है volume of solid plus volume of whites volume of white क्या होता है volume of air plus volume of water इसे ही देखेगा total weight कितना हो जाएगा आप लोगों को पता होगा weight और force में difference होता है ठीक है force weight का हमेशा unit होगा kg ठीक है force होता है newton में किसी भी mass का ठीक है यह सभी याद रखेगा आप आते है properties जो हमारा heading था आज का topic का वो क्या है हम लोग को पढ़ना है properties of soil उसके बारे में जारना था बट उससे पहले हम लोग को face diagram समझना बहुत ज़रूरी थी जब तक आप face diagram नहीं समझ पाई होगा तब तक आप properties के बारे में अच्छे से नहीं समझ सकते है ठीक है तो हम लोगे start करते है properties के बारे में जो पहला properties है यह है water content देखिए हम लोग यहां पर चुकि हम लोग revision class की तरह देख रहे हैं तो यहां पर हम लोग details से नहीं बताने जा रहे है just formula से आपको explain कर देंगे उसी से definitions भी बन जाएगा तो water content क्या होता है water content को small w से दिखाते है यह होता है it is a ratio किसका किसका आता है weight of water by weight of solid ठीक है यहां पर देखिए यह क्या है weight of water है और यह क्या है weight of solid है water content क्या होता है weight of water by weight of solid इसमें 100 से multiply कर दीजिएगा तो यही formula बन जाएगा कि इसका water content का अब इसे यह रटाटा हमारे लेजिए बहुत important है हर एक exams में इससे questions आती है लेख सकते है ww क्या है weight of water correct और आपका ws क्या है weight of solids याद रखिए यह soil नहीं है weight of soil नहीं है weight of solids क्या है कि दूसरा होगा इसका limit क्या हो सकती है important यह है कि इसका w का value क्या होगा कहां से कहां तक हो सकता है जीसे degree of saturation के बारे में बता जीए था आपको कि 3PS system में partially रहेगा 0 से 1 होता है fully saturated तो 1 dry के case में 0 होता है वैसी water content का भी एक range होती है तो कितना होता है range यह हमेंसा greater equal to 0 होता है आप किसी के mind में होगा कि यह greater equal to 0 कैसे पता चला देखिए कभी भी solid का weight 0 हो सकता है water का weight कैसे limit पता लगा यह का minimum कितना होगा water content जब हम लोग का case क्या आजाए dry case dry case में क्या था दो चीजे थी क्या था solid और air था इसमें weight of water आ रहा है क्या नहीं अगर weight of water नहीं आएगा तो क्या हो जाएगा weight of water by weight of solids यह zero by solid that means क्या हुआ zero होगा minimum value कितना होगा इसका zero और zero से हमेंसा क्या होगा जैदा ही होते रहेगा इसलिए इसका range कितना होगा greater or equal to 0 मिनमम कितना होगा zero से हमेसा water content क्या होगा जैदा ही होगा किए से पता चला है dry बाला second phase मेंने देखेगा dry case में दो ही चीज़ होता है solid होता है यह होता है ऑट फर्मूला क्या है में वेट वाटर कंटेंड का वेट ऑफ वाटर वाई वेट असलोड मेट आप वाटरीए जी दो गया जो ऑगया देंस हुआ कि एनीधिंग जी टिरु तो जीडिरुक और वाटर कंटेंड कि इता हुआ जीडु के फिर्मुला है सेट्ट पॉपर्परटीज इंपोडेंट है ह गए आपका बोड़ देशियो आप देखिए वाइड रेसियो क्या होता है इधर एक पर देख लिए जा वजाए पता चलिया वकफ रॉल्म ओफ वाटर का तो देखिए यही से करने वाले हम लोग वाइड रेसियो फैट रेसियो इस नतिंग बट इस को हम लोग दिखाते है, a small e से, equal to होता है, it is a ratio, volume of voids, volume of solids, ठीक है, again यहाँ पर देखेगा, bb, bb क्या है, volume of voids, ठीक है, और आपका bs क्या है, यह volume of solids, नहीं है, volume of solids है, ठीक है, क्या है, यह volume of solids है, तो यह जब भी हम लोग volume of soil की बात करेंगे, तो उसमें तीनों चीज़ आएगा, air, water, plus solids, ठीक है, और यहाँ पर जो आपको दीख रहा है, यह solids का दीख रहा है, नीचे में जो dominator में है, यह जब भी है, याद रखिएगा न, volume of soil नहीं है, तो इस तरह से यह formula होता है, एगेन है, कि इसका range कितना होगा, तो आप जब भी define करिएगा, एक सोचिए, कभी भी volume of void zero हो सकता है, possible air, कभी भी, कैसे define करिएगा, volume of void क्या होता है, volume of air plus volume of water, ठिक है, अगर यह three-phase system है, ठिक है, three-phase system है, तो इसमें होगा यह, इसमें दोनों चीज होता है, यह जीरू होने का चांज़ी नहीं है, जहुआ हम लोग two-phase system में बात करेंगे तो two-phase system में होता है, एक होता है dry case, ड्राइकेस में Air होता है, मोज़ें प्लस देखिए गा खोगा सिब्सक्राइब वाटा बॉल्म ऑफ वाइड जीरो जाता है उसमें भी देखिएगा आप इसको अच्छा से समझ लिजी आप देखिए आपको फेश सिस्टम पराए एक है थिरी फेश सिस्टम ठीक है और दू है एक है two face system इसमें क्या था volume of void में solid ठीक है इसी combination को हम बोलते है volume of voids ठीक है two face system में दू था आपका dry case ठीक है और fully fully saturated case, فلی saturated case, इसमें dry case में क्या था, इसमें air होगा, volume of air plus volume of solids, ऑब इसमें क्या होगा, volume of water plus volume of solid, आप देखिए, इसमें volume of white कितना होगा, वी डाबलू पलस वी हे ठीक है इस केस्में इसमें पहला केस्में कितना हो seeking volume of equiv क्या होता है टीक है volume of water इसमें देगे व्लूम है नहीं है तो यह बराबर हो जागा किसका volume of air के बराबर इस केस्में volume of racism बल्यश्ग i case my volume of air a नहीं है क्या हो जाए इस case में ब्राबर हो जाएगा क्या ब्राबर direct कभी अबी इकल टु बेकर अब ले बट्ट है देखेंगा किसी भी case में फैंब फैंब जीरो नहीं हो रहा है डाइट मिन्स वा Byed To No One I Never Zero any case किसी भी case में Byed To Gorvel To Zero पोसेबल नहीं है डाकमिन्स हुआ E A value कभी 20 नहीं पोसेबल हो सकते, कभी 20 नहीं होगा means क्या हुआ E A value हमेसा क्या होगा Greater than 1 ठीक हुआ уaker 1無ải greater than 0 positive होगा greater than 1 नहीं हमेसा क्या होगा positive होगा कभी भी यह निगेटिव यह जीरो नहीं हो सकती है याद रखिए यह वात है ठीक है है तो हम लोग समझ गए बहुत इंपोर्टेंट है यह सब क्वेश्चन्स बहुत आती है अब्जेक्टिव क्वेश्चन्स पर जान गई आप देखते हैं तीसरा प्रोपर्टीज गया है द वालूम of solids solids Total that means स्टीशल के बात कर रहे हैं वी क्या है वलूम ऑफ Бॉलूम और व्हीं क्या है तोटल numb रूरे में प्रवलुम मींज देख रहे हैं में क्या होगा प्रवॉल्म औफ एरोलुम आफ वाटर वाटर व्ले Cigen sadly आंड़ोग पॉरोसिटी में ضund देख रहेते कि मौन्त नेख रहेते कि मीरे ठीक Diader और हमुअ फिर्फ यहाई ओर आप हम डिवाइट करte है इसमें देखें, इसमें दोनों सेम ही है, आपका porosity और white ratio, difference only क्या है कि जो हम लोग नीचे में divide करते हैं, इसमें हम लोग total volume से divide करते हैं, उसमें जब कि solid volume से define कर सकता है, इसका range हमेशा होता है, zero से hundred के बीचे, ठीक है, इसको समझने के लिए फिर से वही system है, आप two-phase system, three-phase system लिख लीजिए, possible case देख लीजिए, कितना से कितना हो सकता है, और आराम से इसको defined हम लोग कर सकते हैं, कभी between होगा क्या zero से hundred के बीच में, जो आगला यहां पे एक और point है, कि कभी-कभी objective में पूछ लेता है, कि E और N में, word ratio और porosity में, दोनों में कौन important है, जब भी हम लोग engineering work करते हैं, जैसे road बनाने के लिए जाते हैं, breeze बनाने के लिए जाते हैं, dam बनाने के लिए बिल्डिंग बनाने के लिए जाते हैं, तो कौन सा parameter हमारे लिए जैदा important, तो इसमें याद रखिएगा, हमारा void ratio जैदा efficient होता है, जैदा important है in comparison to porosity, क्योंक इसमें देखेगा, जो divide होता है, volume of solid से होता है, तो इसमें variation होने की कम चांसे होती है, क्योंकि volume of voids हमेशा constant होता है, इसलिए हम लोग जब भी engineering के project करेंगे, either road बना रहे है, ठीक है, either building बना रहे है, dam बना रहे है, कुछ भी काम करेंगे, तो हम लोग prepare करते हैं, जैदा preference दे properties है आपका, उसका नाम है degree of saturation, यही बात करेंगे वहाँ पर, ठीक है, degree of saturation को किसे define करेंगे, degree of saturation होता है आपका, as equal to, it is the ratio of volume of water by volume of white, volume of white, एक बात बताइए, देखिए यहाँ पर क्या है, कि आपका यह soil particle है, ठीक है, यह soil है, इसमें क्या था, तीनों चीज़े, इसमें क्या क्या है, कौन-कौन चीज़े है, air है, ठीक है, solids है, और आपका water है, यह क्या कह रहा है, कि जो हमारा space खाली है, ठीक है, इसके between में, solid के बाद जो खाली space है, तो उसको हम लोग क्या बोलते है, volume of white, इस मतलब, volume of air plus volume of water, क्या रहे, volume of white में कितना percent water है, उसमें कितना water है, उस water क percentage को हम लोग measure करते है, due to the degree of saturation, that means, आपके पास जो खाली space है, volume of white, उस white में कितना water है, that is represented by degree of saturation, that means, it is a ratio of volume of water, ठीक है, divided by the volume of white, that means, volume of white में कितना water present है, उसी को हम लोग दिखाते है, किसे, degree of saturation से, अब देखिए, degree of saturation का आते हैं, उस case पे, जो हम लोग पहले कर रहे थे, है, three-phase system क्या था, three-phase system, इसमें क्या था, air भी है, water भी है, और solids भी है, ठीक है, तो solids का तो काम भी नहीं है, इसमें, देखिए, air plus water equal to क्या हो जाएगा, air plus water, air, volume of air plus volume of water, की equal to क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, volume of watts, इसको थोरा detail से फिर से देख लेते हैं, as equal to क्या होगा, volume of water, water, volume of watts, ठीक है, volume of white क्या होता है, volume of air plus volume of water, तो दूनों के, देख लेते है, three-phase system हम लोग पार रहेते, इसमें क्या क्या बता है, solids, water, आपका air, ठीक है, इसमें तिनों चीज़ होता है, इसका volume of solids, यह volume of water, यह volume of air, इन दुनों को combine कर दीजिए, add कर दीजिए, तो यह बनता है, volume of whites, आप बताइए, इसमें degree of saturation क्या होगा, volume of, water, volume of whites, आप बताइए, volume of white equal to है, air plus water, ठीक है, air plus volume of water, तो हमेशा यह less than, क्या होगा, one होगा, that means, यह 0 से, बड़ा होगा, बट एक से कम होगा, क्यों, क्योंकि माह लिए, यह बीएकल टू, बीवी कोई नमर है, 10, बीएकल टू 5, तो कितना होगा, 10 बटा 5 प्लस 10 कितना होगा, less than 1 होगा, हमेशा, चुकि यह, बीवीए से हम लोग डिवाइट कर रहे, ज्यादा नमर से, तो हमेशा कम होगा, ऐसे ही, आप टू-फेस सिस्टम में देखिएगा, इसलिए हाँ पर डिग्री अफ सचिरेशन क्या था, 0 से 1 के बीच में था, ठीक है, वन कभी भी पोसेबल नहीं है, कभी भी 0 पोसेबल नहीं है, टू-फेस सिस्टम में हमारा दो सिस्टम था, एक था, water, ŞOLID , ठीक है, और एक थाभ का air plus solid, Si, ठीक है, इसमें देखिएगा volume of woids क्यी हो जाएगा, volume of water के बडाबर, और कि समें क्या ओल्म मफ, i,d, il y,d,by air के बड़ाबर, यहां पर डिग्री अफ टीजरेशन क्या हाज थाएगा, वॉल्म ओफ वाटर बट्टा वॉल्म ओफ दोनों बराबर है तो डैटमेंज कितना हो जाएगा वन इसलिए हम लोग का फुली सटुरेटेट के समें डिग्री अफ सच्युरेशन कितना रहा था वन इसमें देखिएगा इसमें क्या होता है सब्सक्राइशन वॉल्म ओफ वन होती है और वो लिस ने 3-फे में हमिशा वाइलू 1 से कम होगा इसलिए हम लिखते हैं इसका रींज हमेशा डिगरी अफ स्च्युरेशन की रहेंज इसका रेंज हमेशा होगा 0 से 1 के बीच में तो इसका 0 भी पोसेबल की है तो This यह वाते याद रखekkатов इस तरह से हमारा कितना चार होगा है next देखते कौन से प्रपोरिटी आं देखिए जिसे हम लोग आभी समझे हैं degree of saturation, degree of saturation क्या था, volume of water, volume of voids, air content क्या होता है, कि आपको voids में air कितना है, ठीक है, voids में air कितना है, पहले हम लोग दिखाते हैं, AUC से, ठीक है, accounts, AC, it means, it is the ratio of volume of air by volume of voids, पहले हम लोग degree of saturation होता है ratio of volume of water by volume of voids, क्यूं, उस voids में water कितना present था, और यह होता है आपका, उस voids में air कितना present है, ठीक है, तो उस voids में air कितना present है, इसलिए हम लोग AC equal to लिखते हैं, volume of air by volume of voids, याद रखीए यह फर्मॉला यह भी बहुत इंपोर्टेंट है जहां पर भी यह क्या है भी यह आपका है वालूम अफ एर कंटे वालूम अफ एर और भी वी क्या है यह हो जाएगा आपका फर्मॉला है इसका रेंज कितना होगा वालूम अफ एर कंटेंट का रेंज वह इसी वह जाएगा जिसा आपका रेंज इसके बाद अगला जो अधिए वाईट्स क्या होता है यए यह दिखाते है यह यह रीज होता है वालूम अफ एयर बट्रोडल आपका यीज होता है वालूम करा निकालना हम लोग को कि वाइड में कितना एर पर्जेंट है और इसमें हम दो निकालते है, volume, air, air का volume कितना है, total में, that means और भी है क्या है आपका, volume of air ठीक है, और भी क्या है, total volume, क्या किया आजएगा इसमें, air, water और the solids, यहाँ पी क्या था, सिर्फ वाइड सा, वाइड सा मतलब volume of air plus volume of water, यहां पर हम लोग air continue में चेक कर रहे हैं, कितना percent volume present है किसमें, volume of oides में, ठीक है? और यहां पर चेक कर रहे हैं हम लोग की percentage of air, volume का air कितना है, total volume में, तो दोनों में थोड़ा difference है, air content जब भी होगा, में देखते हैं कि में डिखते हैं कि Tap ego कि में बर्सप्रेशन करेंगे कि इसे निकालते जब बनाएंगे तो उसमें आपको आगे और प्रोपर्टी और रिलेशन्सिप के बारे में आपको बताएंगे थैंक्यू